संविधान के साथ है, मत्था लगाएँगे और संविधान खत्म करेंगे। राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे, अब उन्हें PARLIAMENT के बाहर ये तीन मूर्तियाँ टूटी हुई नज़र नहीं आ रही, क्योंकि शुरू से इनके मन में कपट था कि PARLIAMENT के बाहर बाबा साहब की मूर्ति क्यों लगी है, कि मेंटली डिस्टर्ब हो गया ये बंदा, इसको इलाज कराना चाहिए पागल खाने में। बताओ, इतनी चाट उकारता, इतना चाटने लगा कि पैर छूने लगा ये। तो मुसलमानों को मंत्री नहीं बनाएँगे, ये दबाद बनाते हैं BJP वाले, आरएसएस वाले। ये कि रामचरित मानस आएगी चार सौ पार मनुस्मृति लागू। वाकई दलित प्रधानमंत्री चाहते हो, चंद्रशेखर रावण जीत के आ गया है, उसको बना दो प्रधानमंत्री। Congress भाजपा दोनों को आरएसएस चलाती है। पहले पूछो ना कितने लोग हैं, दलित कितने आए, पिछड़े कितने आए, अल्पसंख्यक कितने आए, किस जाति के लोग हैं और किस तरीके से इन्होंने तुरंत पर्चा खोल दिया। तो
नमस्कार, आप देख रहे हैं JANHit AWaz, मैं हूँ रंजय कुमार। और देश में जो है चुनाव खत्म हो चुके हैं और सरकार बन चुकी है फिर से एनडीए की। आ, सर नंदा जी, आप क्या कहेंगे इस बात पे, सरकार फिर से तीसरी बार जो है प्रधानमंत्री MODI जी जो है बन चुके हैं?
देखिए, अब ये तो जाने वाली है, ये बननी क्या है, आप ये खुद देख लो। केरल का सांसद था, उसने मंत्रिमंडल से कहा मुझे मंत्री बनना नहीं, तो जो इनकी पार्टी का खुद है वो खुद मंत्री पद नहीं बनना चाह रहा है, तो फिर इनकी हालत देख लो। और वो जो लोग कहते थे कि भाई अभी इनके साथ जो है टीडीपी और नीतीश कुमार, टीडीपी के लिए मुसलमानों को आरक्षण देंगे, चंद्रबाबू नायडू तो आरक्षण देंगे, इनके मंत्रिमंडल में एक मुसलमान नहीं है, तो चंद्रबाबू नायडू नहीं कह सकते कि मंत्रिमंडल में भाई मुसलमान क्यों नहीं रखे, या नीतीश कुमार नहीं कह सकते, क्यों नहीं कह रहे भाई कि मुसलमान रखो है।
हाँ।
तो जब ये आरक्षण देना चाहते हैं और जब एक लाख रुपए हज करने के लिए दे सकते हैं, तो फिर ये मुसलमानों से प्रेम कैसा है? मतलब कि उन्हें आधार धर्म, वो धर्म में लगाए रखना चाहते हैं, मतलब पाखंड में, मजहब के पाखंड में या धर्म के पाखंड में इससे राजनीति करेंगे और देश में जहाँ तरक्की मुसलमानों को देनी है, मंत्रिमंडल में डालना, वहाँ नहीं देंगे जहाँ से मुसलमान तरक्की करे। तो मुसलमान को तरक्की के रास्ते पे नहीं, ये अंधभक्ति के रास्ते पे लाना चाहते हैं। और वही जिनको हिंदू हिंदू कहते हैं, दलित, OBC, एससी, उनको भी हिंदू और दलितों को उसी में लगाना चाहते हैं, इन्हें तरक्की के मार्ग पे नहीं आने देना चाहते। ये चाहते हैं ये लोग गुलाम बने रहें, बदुआ गुलामी करें। और जो प्रधानमंत्री अभी देखो कितने बड़े बड़े अब वो शपथ ग्रहण समारोह के पोस्टर थे, प्रचंड प्रचंड पता नहीं क्या, और सिंगोल के निशान थे, उस पर सिंगोल बना हुआ था। तो ये कोई राजतंत्र है क्या? लोकतंत्र है? और दूसरा संविधान को चूम के दिखा रहा है।
अच्छा, उन्होंने संविधान को अपने माथे से लगाया है। आप हमेशा आरोप लगाते हैं कि संविधान को नुकसान पहुंचा रहे हैं, लेकिन उन्होंने तो संविधान को माथे से लगाया है, आपने फोटो भी देखी होगी।
हाँ, तो ये जो है नाथूराम गोडसे की विचारधारा वाला व्यक्ति है, है जैसे महात्मा गांधी के वो पैर चूरा था वैसे गोली मार दी ढाई से, तो ऐसे ही संविधान के साथ है, मत्था लगाएँगे और संविधान खत्म करेंगे। ये उस मानसिकता के। और अभी संसद भवन पे, जैसे पुराना संसद भवन था, PARLIAMENT था, बाबा साहब की मूर्ति ने तोड़वा दी वहाँ।
हैं, और तुम्हारे महात्मा गांधी की तुड़वा दी और हाँ, उनकी शिवाजी महाराज की तुड़वा दी। तो आप मुझे बताओ कौन सा विपक्ष बोला? कोई नहीं बोला। तो ये भी तो सोचने का विषय है, काम राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे, अब उन्हें PARLIAMENT के बाहर ये तीन मूर्तियां टूटी हुई नजर नहीं आ रही, क्योंकि शुरू से इनके मन में कपट था कि PARLIAMENT के बाहर बाबा साहेब की मूर्ति क्यों लगी है, चौदह अप्रैल को लोग इतने सारे इकट्ठे होते हैं वहाँ, हैं, क्यों बाबा साहेब का जो जयंती मनाते हैं वहाँ, तो इन्हें हजम नहीं है। बाबा साहेब की शकल से इनके मतलब भूत उतर जाते हैं, कांपने लगते हैं, तो इनके अंदर में कपट है। यही वजह है कि वो महात्मा गांधी की तो सपोर्ट लेके बाबा साहेब की मूर्ति गिराई है, और ये नहीं चाहते कि बाबा साहेब की मूर्ति मेन कहीं स्थान पे हो। और अगर इनके दिल में कोई जगह होती, संविधान को पूछ के दिखा रहे थे मत्था टेक के, तो नई PARLIAMENT बनाई, वहाँ एक विशाल मूर्ति की स्थापना करते बाबा साहेब की। क्यों डर लगता है क्या? मगर बाबा साहेब की मूर्ति ये जो तोड़ी गई है ये सही नहीं है, ये राष्ट्र के लिए खतरे की घंटी है और दूसरे नाम संविधान को भी हटाने की घंटी है। जो लोग आज साथ दे रहे हैं ना इसी भाजपा का, MODI का, आने वाले समय में चाहे चंद्रबाबू नायडू हो, नीतीश कुमार हो, उनको देश की जनता कभी माफ नहीं करेगी, ना इनके पूर्वजों को, ना किसी को भी। जिस प्रकार की हथकड़े कर रहे हैं, थोड़े से लालच के लिए ये देश को बेचने का काम कर रहे हैं, इनसे बचने की जरूरत है। और Congress भी आए ना, आगे आए ना, कहती क्यों नहीं है नीतीश कुमार को क्या वो हम प्रधानमंत्री बना रहे? Congress अपने मुंह से नहीं कह रही है।
नीतीश जी ने तो कहा कि हमें प्रधानमंत्री पद का ऑफर दिया गया था, फिर भी हम उधर नहीं गए हैं, तो उसमें Congress क्या कर सकती है?
वो झूठ बोल रहे हैं, वो झूठ बोल रहे हैं, वो चाह रहे कि वो ये कहे, Congress कहे कि हमको, हाँ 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 दबाव की RAJNITI है, मगर वहाँ तो मजबूरी है, इस बार समर्थन दे रहे हैं, पैर क्यों छू रहे हैं भाई?
अच्छा, दबाव की RAJNITI है।
जब प्रधानमंत्री तुम्हें बना रहे तो MODI के पैर क्यों छू रहे हैं? बेशरम हो गया, मुझे तो लगता है कि मेंटली डिस्टर्ब हो गया ये बंदा, इसको इलाज कराना चाहिए पागल खाने में। बताओ, इतनी चाटुकारता, इतना चाटने लगा कि पैर छूने लगा, ये सारी मर्यादाएं तोड़ दी इसने, विचारधारा सब खत्म हो गई इसकी, है सिर्फ चाटुकारता आ गई। सत्ता और कुर्सी के लालच में इतना गिर जाएगा आदमी, है भारत के संविधान को खतरा बनेगा ये नीतीश कुमार, ये सोचा नहीं था, ऐसी हालत बन गई। और ये जो मुसलमानों को आरक्षण की बात करते हैं, है उनको एक मंत्री पद नहीं दे पाए, है तो क्या विकास की बात करेंगे? तो मुसलमानों को मंत्री नहीं बनाएंगे, ये दामाद बनाते हैं BJP वाले, आरएसएस वाले, हैं तो ये दामाद बनाएंगे जो हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, हैं बागेश्वर जैसे वो अपनी बहन भी आते हैं। और इनका एक वो जो था गुरु, उसका बागेश्वर का, वो कौन था, अंधाचार्य हैं गुरु, हाँ मराभद्राचार्य, वो भी कहता था कि राम चरत मानस आएगी चार सौ पार मनुस्मृति लागू।
रामभद्राचार्य जी।
अंधे समझे, भारत का संविधान है, तेरी अभी वो करा देंगे। और ये करता क्या है, ये एक तो बदतमीज इतना है, पहले जाति सूचक शब्दों में गालियां दे रहा था ये चमार कह के, और अब ये करता क्या है वो देखो तो सही इसको, महिला के ऊपर तुरंत डाल लेगा सोल सिचो, अंदर क्या करता है तू, बता, अंदर क्या करता है तू? कौन से मंत्र पढ़ता है? और तू जब अंधा है तो ज़रूरत क्या है चुन्नी डालने की? ऐसे मंत्र दे दिया कर कि चुन्नी डालना ज़रूरी है। चुन्नी के अंदर करता क्या है? तो ये बेशरम लोग हैं, बाबा के पाखंडी जो लोग हैं, ये सब ढोंगी हैं। धर्म के नाम पर लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं। और यही वजह थी कि जहाँ पे राम को लेके गए थे अयोध्या, उसी राम ने इनके पलात दी और ये हार गए चुनाव वहाँ से। वो जो लल्लन सिंह कह रहा था, वो लल्लू, है, लल्लू सिंह जो कह रहा था कि हम भाई वो संविधान बदल देंगे। भाई वहाँ की हम अयोध्या की जनता ने उसे ही बदल दिया, किसी लायक नहीं छोड़ा। इसी प्रकार से जिसमें अहंकार था, अहम था, जिन्हें लगता था भारतीय संविधान कुछ नहीं, संसद कुछ नहीं, उस संसद में एक महिला को चुम्मे दिखते थे, महिला बाल विकास मंत्री को। चुम्मा चुम्मा चुम्मा। तो चुम्मा देखने वाली थी वहाँ भी अमेठी में। तो देश की जनता ने कहा कि भाई इसको संसद में चुम्मे लेने के लिए भेजा है। ये फालतू की चीज़ें करती है, चुम्मा चाटी की बातें कर रही है। फ़िल्मों में करती होगी, नाटकों में कर रही होंगे, पर ये संसद में चुम्मे कहा के दिख रहे हैं? इसमें तो लोकतंत्र के बहाली के लिए, लोगों के रोज़गार के लिए, शिक्षा के लिए, बहन बेटियों की इज़्ज़त के लिए आवाज़ बुलंद की जाती है, हक अधिकार के लिए। इसे चुम्मे दिख रहे हैं तो कितने बदतमीज टाइप की ये महिला आ गई है। यही वजह है कि अमेठी की जनता ने इसको चुम्मा दे दिया इतना बड़ा। रोड़ी है।
कंगना रनौत आ गई हैं, क्या कहेंगे? कंगना रनौत जीत गई हैं।
आज ये कंगना टंगना उठावत आ गई है, वो तो मस्त है। इसने भी वो करा था टोल, किसको करा था? महिला जो किसान थी, है, जो बुज़ुर्ग महिला किसान थी, है, उनको कह रही है पचास रुपए में बिक जाती, सौ सौ रुपए में बिक के आई। तो बिकने की बात कह दी महिलाओं को, जो देश की भारत माता, किसान माता है, उनको कह दी बिकने की बात। वो जो महिला जो बुज़ुर्ग माता थी, है, उसकी बेटी ने दिया ना मुँह पे खींच के, और उसने कहा कि मैं देश की बेटी हूँ, जवान बेटी ने कहा मैं किसानों की बेटी हूँ, और जैसे नहीं आई हूँ कि मैं आज जो सेना में या फौज में हूँ, जो उसमें भर्ती हूँ, मैं कोई कपड़े उतार के नहीं आई हूँ, मैं अपने मेहनत और लगन से आई हूँ, आज दौड़ लगाती हूँ देश के लिए, लड़ने के लिए आई हूँ सेना में, कोई कपड़े उतार के नहीं आई हूँ तेरी तरह। तो ये वो बता दिया उनने कि हमारी माता बहनें किसान और जवान की बेटियाँ नहीं ऐसी, देश के लिए लड़ती है और अपने अधिकारों के लिए लड़ती है, भारतीय संविधान के लिए। जो मज़ाक उड़ाता है उसे छोड़ा नहीं जाता। एक कान के नीचे पड़ा ना चमाट तो हो गया चेहरा लाल, समझे ना। फिर चिल्ला रही है कि मेरे साहब, और फिर बता रही है किसानों की बहन बेटियों को, किसानों को आतंकवादी कह रही है, लोकतंत्र में आ गए हैं ऐसे लोग सदन में बैठे जिन्हें ये नहीं पता देश के शहीदों का अपमान कर रही है। तो इसका तो मैं कह रहा हूँ खींच वो खींच लेना चाहिए, जो इसे वो दिया ना प्रमाण पत्र लोकसभा जीतने का, वापस ले लो इसको और इसको बर्खास्त करो कि जिस मर्जी को आतंकवादी देशद्रोही बोल रही है, किसानों को बोल लिया आतंकवादी देशद्रोही, पहले साबित कर और नहीं तो इसको निलंबित करो तुरंत संसद की सदस्यता से।
रावण जो हैं, जो अपना नाम रावण भी लिखते हैं, नगीना से एक दलित चेहरा है और बहुत ही युवा सांसद हैं, इस बार वो संसद में पहुँचे हैं, उनकी जीत को लेके आप क्या कहेंगे?
नहीं, उनका तो हमें पता था, पहले जिस दिन पोलिंग हुई थी उसी दिन बोल दिया था कि जीत निश्चित है चंद्रशेखर रावण की।
और जीतेगा, युवा है, संघर्षशील है, हैं, दलितों के लिए लड़ रहा है। अभी अभी राहुल गांधी से कहा, हाँ, इन लोगों ने कहा Congress से कहा भाई प्रधानमंत्री बनाओ ना, नीतीश कुमार को पिछड़ी जाति के लेकिन दलित को बनाना चाहते हैं, उसको बनाना चाहते हैं जो इनका अध्यक्ष बताते हैं। वाकई दलित प्रधानमंत्री चाहते हो, चंद्रशेखर रावण जीत के आ गया है, उसको बना दो प्रधानमंत्री। वाकई दलित चेहरा चाहते हो, युवा चाहते हो, तो ये थोड़ी बुढ़े ठेड़ों को, इनका तो रिटायरमेंट में है, इनकी जरूरत नहीं है। चंद्रशेखर रावण को बनाओ प्रधानमंत्री अगर है हिम्मत तो। बाकी Congress चाहती है दलितों के हित में तो, या पिछड़ों के हित में या अल्पसंख्यकों के, तो तुम बनाओ प्रधानमंत्री का दावेदार। अरे कोई नहीं, बातें करते ना प्रधानमंत्री दलित चाहिए ना, है ना अल्पसंख्यक चाहिए ना पिछड़ा चाहिए, और ये किसी को नहीं चाहते हैं। और तो ऐसे लोगों के खिलाफ लड़ने की जरूरत है। और Congress भाजपा दोनों को आरएसएस चलाती है। यही वजह है कि हम लोग ईवीएम का विरोध करते हैं, मगर Congress ईवीएम का विरोध नहीं करती। आज अगर ईवीएम का विरोध हुआ होता, बैलेट पेपर से चुनाव हुआ होता, तो आज ये स्थिति ना होती। 40 बार भाजपा नहीं होती किसी भी कीमत पर, और भारतीय लोगों का अधिकार होता, भारतीय लोग हुक्मरान होते, इस देश के प्रधानमंत्री भारतीय लोग होते निश्चित रूप पे।
चार जून को दो रिजल्ट आए हैं, चार जून को भारतीय चुनाव का रिजल्ट आया है और चार जून को ही नीट का रिजल्ट आया है, जो कि मेडिकल के बच्चे देते हैं, चौबीस लाख लड़के एग्जाम देते हैं, उसमें बहुत बड़े घोटाले की बात सामने आ रही है। आपने मीडिया में ये न्यूज़ देखी होगी।
बिल्कुल घोटाला है नीट की परीक्षा में, घोटाला है। समय से पहले इन्होंने आउट कर दिया पेपर कि कौन पास हो गया कौन फेल हो गया। छिहत्तर छिहत्तर बच्चे एक ही, एक ही कैटेगरी के आ गए। तो ये कौन लोग हैं और किस किस जाति के लोग हैं? पहले पूछो ना कितने लोग हैं, दलित कितने आए, पिछड़े कितने आए, अल्पसंख्यक कितने आए, किस जाति के लोग हैं और किस तरीके से इन्होंने तुरंत पर्चा खोल दिया। तो इसका मतलब घोटाला है। और ये लोग हैं वो हैं लोग हैं जो व्यापारियों के बच्चे हैं, चलिए जिनके लिए पूरा देश के जो भारतवासी कमा कमा के थक रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं, गुलामी कर रहे हैं, जिनके लिए लोकतंत्र और संविधान बना है, ये वही लोग हैं जो आगे जब पढ़ लिख के जाएंगे, चाहे डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, कुछ बने, करेंगे भारतवासियों का शोषण। तो इनसे सावधान रहो, ये बहुत बड़ा घोटाला है। सत्ता और शासन में ही बैठे हैं और ये उन्हीं लोगों को ला रहे हैं और लेंगे पैसा, क्योंकि वही पैसे कमाए रखे हैं इन्होंने, उन्हीं से पैसा लेते हैं, उन्हीं को निकालते हैं। गरीब का, दलित का बच्चा, पिछड़े का बच्चा, आदिवासी का बच्चा, मुसलमान का बच्चा कहाँ से भाई घूस देगा इन्हें? जो बच्चे निकलेंगे तो ये घूस के आधार पे एक बहुत बड़ा घोटाला है। इसकी जांच कौन करे? जांच उन्हीं से करवाएंगे जो खुद डकैत है। तो मुझे तो नहीं लगता निष्पक्ष जांच होगी। तो जरूरत है कि लोकतंत्र में कहीं ना कहीं भारतीयों का हस्तक्षेप होना चाहिए, भारतीय लोगों को हुक्मरान बनेंगे। जैसे मान्यवर कांशीराम कहते थे कि जब तक हम हुक्मरान नहीं बनेंगे तब तक भारतीयों के अधिकारों की रक्षा नहीं होगी, संविधान सुरक्षित नहीं रहेगा। इसकी हमें लड़ाई लड़नी पड़ेगी।
बस एक आखिरी सवाल, कम शब्दों में जवाब दीजिएगा, क्या लगता है ये सरकार जो बनी है कब तक टिक पाएगी? क्योंकि नीतीश बाबू और नायडू बाबू के कंधे पे बहुत बड़ी जिम्मेवारी है इस सरकार को चलाने की।
देखिए, सरकार ने लिया अभी शपथ, ठीक है? और ये जल्दी बरसात होते होते जाएगी, जैसे पहली बरसात पड़ेगी उसी में रपट जाएगी, मुँह के बल गिरेगी, समझे नहीं?
पहली बरसात में
पहली बरसात में रपटेगी, क्योंकि ये लोग अपने जो है ना, देखे नहीं अभी तो मंत्रिमंडल नहीं इन्होंने बांटे। है ना टीडीपी को दिया, ना उसको दिया आरजेडी को इसको क्या नाम है नीतीश कुमार को, जेडीयू को तो इनको भी नहीं दिया अभी को मंत्रिमंडल, और इस असमंजस की स्थिति बनी हुई है। तो कहीं ना कहीं दिक्कतें तो आनी है। छः महीने ज़्यादा सरकार नहीं चलेगी और उसके बाद भी कोई सरकार आएगी उसे भी नहीं चलेगी, चाहे Congress के साथ हो चाहे किसी के। दोबारा चुनाव की स्थिति आएगी, मुझे लगता है उसके लिए भारत को तैयार होना चाहिए, और तैयार भी जब होना चाहिए जब बैलेट पेपर पर चुनाव की बात हो, ईवीएम मशीन का पुरजोर विरोध होना चाहिए। जितनी भी पार्टियां जो राष्ट्र हित में होंगी, जो देश हित में होंगी, वो ईवीएम का विरोध करेंगी, और जो देश को बेच रही हैं, दलाल हैं, और ये भारतवासियों के जो विरोधी हैं, वो नहीं चाहेंगे कि भाई बैलेट पेपर पर चुनाव हो, ईवीएम पे कराना चाहेंगे, तो ऐसे लोगों का विरोध करो। और जब तक चुनाव, जब चुनाव होगा तो बैलेट पेपर की लड़ाई होनी चाहिए, बैलेट पेपर की वकालत होनी चाहिए, पूरे देश को एकजुट होकर तब सही मैंडेट आएगा, तभी संविधान रक्षा कर पाएंगे हम संविधान की, तभी लोकतंत्र सुरक्षित रहेगा, तभी हमारे अधिकार मिल सकेंगे, तभी भारत जिंदाबाद होगा।
तो आपने सुना नरेंद्र भाई नंदा को, जिन्होंने हर मुद्दे पे अपनी राय रखी है। उन्होंने कहा है कि देश में फिर से जल्दी ही चुनाव हो सकते हैं, क्योंकि ये जो है गठबंधन की सरकार है और ये सरकार ज़्यादा नहीं चल पाएगी और देश में जल्दी चुनाव होंगे। और उस चुनाव की इन्होंने मांग की है कि वो बैलेट पेपर से होना चाहिए। तो क्या है आपकी राय? आप अपनी राय हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं रंजय कुमार, कैमरामैन आशीष के साथ, Janhit Awaz. धन्यवाद।